सहकारिता विभाग के दफ्तर में पैदा होते हैं भूमाफिया, संस्थाओं की आड़ में 600 करोड़ से ज्यादा की जमीन का डाका। भूमाफियाओं के खिलाफ शुरू हुए अभियान में एक बार फिर सहकारिता विभाग चर्चाओं के घेरे में है। बिना सहकार नहीं उद्धार का नारा देने वाले इस विभाग ने शहर में भूमाफियाओं को पैदा करने का काम किया है। तमाम कार्रवाई होने के बाद भी विभाग के भ्रष्ट अधिकारी और कर्मचारियों का आज तक कोई बाल भी बांका नहीं कर पाया, जबकि इन्हीं भ्रष्टों के कारण हजारों लोग अपने हक के लिए भटक रहे हैं। जिले की एक दो नहीं सैकड़ों गृह निर्माण संस्थाएं हैं जिनके कर्ता धर्ताओं ने सदस्यों के हक की जमीन हड़प ली है। ये डाका छोटा मोटा नहीं बल्कि सैकड़ों एकड़ का है। मिलीभगत के साथ और बिना मंजूरी के बेची गई संस्थाओं की इन जमीनों का वर्तमान मूल्य तकरीबन 600 करोड़ रुपए है। खास बात यह है कि 10 साल पहले भूमाफियाओं के खिलाफ चलाए गए अभियान में ये घोटाला उजागर भी हुआ था। तब इन अवैधानिक सौदों को निरस्त करवाने की कार्रवाई की बात प्रशासन ने की थी, मगर बाद में पूरे मामले से नजरें फेर ली गई। सदस्यों के हक की जमीन बेचने की कारगुजारी करने वाली कुल 45 संस्थाओं ने करीब 270 एकड़ जमीन की अफरा तफरी की है। इनका वर्तमान भाव करोड़ों रुपए है। अवैधानिक तरीके से सात संस्थाओं ने करीब 77 एकड़ जमीन बेची तो सहकारिता विभाग की तथाकथित मंजूरी से उनचालीस संस्थाओं ने लगभग 175 एकड़ से ज्यादा जमीन बेची है। इनकी वर्तमान कीमत लगभग 600 करोड़ आंकी जा रही है। अवैध सौदे निरस्त करवाने और जमीन संस्था के नाम से करने की कागजी कार्रवाई के साथ ही उनचालीस संस्थाओं को दी गई तथाकथित मंजूरियों की वैधानिकता जांचने के आदेश भी हुए थे। सिर्फ जानकारी जुटाने के सिवाय कुछ नहीं किया गया। अब तो अधिकारियों ने मामले पर चुप्पी भी साध ली है। सात गृह निर्माण संस्थाओं की 77 एकड़ बेशकीमती जमीन में कुल 19 सौदों की जांच कर नामांतरण निरस्ती के आवेदन सहकारिता विभाग ने लगाए थे। सिर्फ छह प्रकरणों में विभाग नामांतरण निरस्त करवाने में सफल रहा। शेष प्रकरणों में कहीं आईडीए की योजना बाधक है तो कहीं खरीदारों ने मामले को कोर्ट में उलझा दिया। अब अहम सबसे अहम बात तो ये है कि नामांतरण निरस्त करवाने के साथ जमीनों की रजिस्ट्री भी शून्य करवाने की कार्रवाई औपचारिकता भर। जैसे ही प्रशासन ने नजरें फेरी, सहकारिता विभाग के अधिकारियों ने कार्रवाई की फाइलें ही बंद कर दी। जिले में बिना अनुमति जमीन बेचने वाली संस्थाओं के अलावा उनचालीस ऐसी संस्थाएं हैं जिनकी जमीनों की बिक्री के लिए सहकारिता विभाग ने मंजूरी दी है। गृह निर्माण संस्थाओं द्वारा काटी गई कॉलोनियों में सदस्यों के प्लॉटों का आवंटन तो कर दिया गया, लेकिन विधिवत रूप से कब्जा नहीं दिया गया। विकास शुल्क और तमाम तरह के भुगतान का दबाव बनाकर संस्था के कर्ताधर्ता सदस्यों को झुलाते रहे। इस बीच आईडीए ने योजना क्रमांक 132 लॉन्च कर दी, जिसमें गृह निर्माण संस्थाओं की जमीनें भी आ गई। योजना की आड़ में धंधेबाजों ने अपना फायदा शुरू कर दिया। सदस्यों को योजना का डर दिखाकर प्लॉट नहीं दिए और अवैधानिक रूप से जमीनों की बिक्री निजी लोगों को करते रहे।
जब गृह निर्माण संस्थाओं की धांधलियां प्रकाश में आई और प्रशासन ने संयुक्त रूप से कार्रवाई शुरू की, तब जमीनों के अवैध सौदों की जानकारी अफसरों को लगी। सहकारिता विभाग के पास ये जानकारियां पहले से थी, लेकिन अफसर ऐसे जमीनी सौदों पर पर्दा डालते रहे। कारण साफ था कि उनकी रजामंदी के बगैर कोई सौदा नहीं हो सकता था। इसमें सहकारिता विभाग जितना दोषी है, उतना ही दोषी आईडीए और टी एंड सीपी भी है। देवी अहिल्या संस्था के महालक्ष्मी नगर में प्लॉट लेने वाले डॉक्टर मनोहर भंडारी बताते हैं कि संघर्ष करते करते थक गए हैं। उन्नीस में रजिस्ट्री हो चुकी है, लेकिन कब्जा अभी तक नहीं मिला है। वो कहते हैं कि पता नहीं नौकरी में रहते अपना मकान बन भी पाएगा या नहीं। डॉक्टर एस के वानखेड़े के पास भी श्री महालक्ष्मी नगर में प्लॉट की रजिस्ट्री है, इन्हें भी आज तक कब्जा नहीं मिला। इनका कहना है कि हर विभाग एक दूसरे पर बात टाल रहा है, प्लॉट कब मिलेगा इसका ठोस जवाब कोई नहीं दे रहा। मेडिकल कॉलेज के भृत्य महादेव पाटिल का संकट और भी बड़ा है। छोटी छोटी बचत से प्लॉट लिया, रजिस्ट्री करवा ली, लेकिन कब्जा नहीं मिला। अब रिटायरमेंट का समय नज़दीक है, ज़मीन के आसमान छूते भाव से दूसरा प्लॉट लेना संभव नहीं है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.